नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ ऋचा सिन्हा, ek Biharin, और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिए। माता रानी आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक लोटे जल से पूर्णिमा तिथि के दिन किए जाने वाले कुछ सरल और अचूक उपायों से संबंधित। दोस्तों, पूर्णिमा की तिथि का हमारे हिंदू धर्म में अत्यधिक महत्व बताया गया है। ये बहुत ही जागृत तिथि मानी जाती है और माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। इस दिन अगर आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए छोटे-छोटे सरल से उपाय कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी का आपके घर में स्थायी रूप से वास होता है, सुख समृद्धि की वृद्धि होती है और मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही सरल आसान से उपाय बताने जा रही हूँ जिसको कि अगर आप पूर्णिमा तिथि के दिन करते हैं तो वो बहुत ही शीघ्र फलदायी होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो इस प्रकार के तमाम ज्ञानवर्धक जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगता है तो LIKE कर दीजिए और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ SHARE कर दीजिए। दोस्तों, पूर्णिमा की तिथि को हमारे हिंदू धर्म में अत्यधिक महत्वपूर्ण तिथि माना गया है, बहुत ही शुभ और जागृत तिथि माना गया है। इस दिन अगर आप छोटे-छोटे से उपाय कर लेते हैं और वो भी सिर्फ जल से, दोस्तों जल बहुत ही शक्तिशाली होता है क्योंकि जल में हर प्रकार की नकारात्मक शक्ति को साफ करने का, दूर करने की शक्ति होती है। दोस्तों, जल से हम हर प्रकार की गंदगी को साफ कर सकते हैं। तो अगर आप जल से पूर्णिमा के दिन छोटे-छोटे उपाय कर लेते हैं तो वो बहुत शीघ्र फलदायी होते हैं। इससे माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है और सदा स्थायी रूप से आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। हर प्रकार की नकारात्मकता आपके जीवन से दूर होती है और आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण करती है और जिस जगह पे स्वच्छता होती है, पवित्रता होती है, वहाँ माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आती है। तो पूर्णिमा के दिन सुबह सवेरे जल्दी उठ के अपने घर की बहुत ही अच्छे से सफाई कर ले। इसके बाद पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव अवश्य करें। इससे आपका घर पवित्र होता है, स्वच्छ होता है और जहाँ पे स्वच्छता और पवित्रता होती है वहाँ पे माँ लक्ष्मी का स्थायी रूप से वास होता है। दोस्तों, पूर्णिमा के दिन किसी भी पवित्र नदी में स्नान करने का अत्यधिक महत्व बताया गया है। कहा जाता है कि अगर पूर्णिमा के दिन गंगा नदी में स्नान किया जाए तो इससे कई जन्मों के पाप धुल जाते हैं और मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। परंतु अगर ये संभव नहीं है कि गंगा नदी में स्नान कर सके तो आप अपने घर के नहाने के जल में ही थोड़ा सा गंगा जल और काला तिल मिला करके पूर्णिमा के दिन अवश्य स्नान करें। स्नान आदि से निवृत्त होकर के स्वच्छ साफ वस्त्र धारण करें। इसके बाद दोस्तों, आप एक तांबे के लोटे में जल भर लें, उसमें थोड़े सा गंगा जल मिला लें और इस जल को आप अपने घर के प्रवेश द्वार पे छिड़काव कर दें। दोस्तों, इस उपाय को घर की गृह लक्ष्मी, गृह स्वामिनी को करना चाहिए। अगर किसी कारणवश यह संभव नहीं है कि गृह स्वामिनी, गृह लक्ष्मी यह काम कर सके, तो जो घर के मालिक हैं, जो मुखिया हैं, उन्हें यह काम करना चाहिए। और इस उपाय को आप सुबह सवेरे जितनी जल्दी करते हैं, ब्रह्म मुहूर्त में करते हैं, तो ये उपाय अत्यधिक कारगर सिद्ध होता है। अगर आप लेट से सो के उठते हैं, आठ बजे नौ बजे सो के उठते हैं, तो यह उपाय आपको नहीं करना है। इस उपाय को आपको सुबह पाँच बजे छः बजे तक कर लेना है। इस उपाय को दोस्तों आप पूर्णिमा से प्रारंभ करके हर रोज़ अगर करते हैं तो ये सर्वोत्तम है, परंतु अगर आप हर रोज़ नहीं कर सकते तो इस उपाय को आप हर पूर्णिमा को और त्योहार वाले दिनों में तो अवश्य करें। ये छोटा सा आसान सा उपाय है दोस्तों, पर अत्यधिक कारगर बताया गया है। जो भी मनुष्य, जो भी जातक इस उपाय को हर दिन दोहराते हैं, उनके घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी रूप से वास होता है, सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होती है और मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, धन प्राप्ति के लिए जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि पूर्णिमा का दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अत्यधिक जो है शुभ माना गया है। दोस्तों, पूर्णिमा के दिन किए जाने वाला एक छोटा सा अचूक उपाय मैं आपको और बता देती हूँ, जो कि बहुत ही कारगर बताया गया है। इस उपाय को अगर आप हर पूर्णिमा को दोहराते हैं तो आपकी मनोकामना बहुत शीघ्र पूरी होती है और आपके जीवन में बदलाव आपको साफ नजर आता है। दोस्तों, करना क्या है आपको, हमारे शास्त्रों के अनुसार यह बताया गया है कि पीपल के पेड़ पर सभी देवी देवताओं का वास होता है और पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी का पीपल के पेड़ पर आगमन होता है। तो आपको करना क्या है दोस्तों कि पीपल के पेड़ पे आपको पूर्णिमा के दिन जल अर्पित करना है। किस प्रकार से करना है उसकी विधि बता देती हूँ मैं आपको। सुबह सवेरे स्नान आदि से निवृत्त होकर के स्वच्छ साफ वस्त्र धारण करें और एक थाली में पूजा की सारी सामग्री आप रख लें, दीपक रख लें, सफ़ेद रंग का कोई प्रसाद रख लें, कलावा रख लें, चंदन, धूप, दीप, अगरबत्ती रख लें और इसके साथ ही कुछ पुष्प रख लें और एक लोटे में आपको जल रखना है, उसमें आपको थोड़ा सा मीठा मिला लेना है। मीठा मतलब आप उसमें शक्कर मिला सकते हैं और थोड़ा सा गंगा जल भी आप उसमें मिला लें और इसको लेकर के आप किसी मंदिर में पीपल का पेड़ हो वहाँ चले जाएं। वहाँ पे आपको माता लक्ष्मी की विधिवत पूजा करनी है। दोस्तों, वहाँ पर आपको जो आपने लोटे में मीठा जल लिया है वो पीपल के पेड़ में माता लक्ष्मी को आपको अर्पित करना है। वहाँ पे आपको जो है दीपक जलाना है, धूप जलाना है, प्रसाद अर्पित करना है माँ लक्ष्मी को और हाथ जोड़ के आपको माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करनी है कि आपके घर में पधारें और स्थायी रूप से आपके घर में वास करें। उनसे अपनी मनोकामना करनी है, कहनी है, उनको आमंत्रित करना है अपने घर में। और इस प्रकार से आपको पूजा करके पीपल के पेड़ की परिक्रमा करनी है, सात बार परिक्रमा करनी है, माँ लक्ष्मी को प्रणाम करना है और वापस अपने घर आ जाना है।
अगर संभव हो तो यह उपाय आप हर पूर्णिमा को दोहराएं। दोस्तों, ये बहुत ही अचूक उपाय बताया गया है। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी अत्यधिक प्रसन्न होती है और आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है, सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होती है। साथ ही अगर किसी व्यक्ति को जीवन में धन संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, कितनी भी मेहनत के बाद आमदनी नहीं होती है, धन की परेशानी बनी रहती है, तो आप पूर्णिमा के दिन एक छोटा सा उपाय कर सकते हैं। इस पूर्णिमा से आप प्रारंभ करके इस उपाय को हर पूर्णिमा को आप दोहराएं, आपको अपने जीवन में फर्क साफ नजर आएगा। धन आगमन के नए रास्ते खुलते हैं, परेशानियों का अंत होता है। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, पूर्णिमा के दिन शाम के समय आपको चंद्रोदय जब होता है उस समय आपको ये उपाय करना है। एक लोटे में आपको कच्चा दूध ले लेना है। अगर गाय का दूध मिल सके तो सर्वोत्तम है। अगर गाय का दूध नहीं मिल सकता है तो आपके शहर में पैकेट का दूध अगर उपलब्ध है आप उससे भी कर सकते हैं। एक लोटे में आपको कच्चा दूध ले लेना है, उसमें आपको थोड़ा सा चावल मिला लें और इससे आपको चंद्रमा को अर्घ देना है। अर्घ देते समय आपको एक मंत्र का जप करना है। वह मंत्र है ओम ऐं क्लीं सोमाय नमः। इस मंत्र का जप करते हुए आप चंद्रमा को अर्घ दें। अर्घ देने के बाद आप चंद्रदेव से प्रार्थना करें, अपनी परेशानियां कहें, चंद्रदेव आप पे अपनी कृपा बनाए रखें, आपके जीवन में धन समृद्धि की वृद्धि हो, ऐसी आप उनसे प्रार्थना करें और कोई गलती हुई हो इसके लिए क्षमा मांगे। दोस्तों, इस उपाय को अगर आप हर पूर्णिमा को दोहराते हैं तो आपको फर्क साफ नजर आता है। दोस्तों, पूर्णिमा के दिन दान का भी अत्यधिक महत्व बताया गया है। कहा जाता है इस दिन किए गए दान का कई गुना ज्यादा फल प्राप्त होता है। तो अगर संभव हो तो पूर्णिमा के दिन किसी गरीब को, जरूरतमंद को, किसी गरीब ब्राह्मण को आप दान अवश्य करें। दोस्तों, पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु की विधिवत पूजा अवश्य करनी चाहिए और जो जातक ऐसा करता है उस पे माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। तो पूर्णिमा के दिन अगर संभव हो तो सत्यनारायण भगवान की कथा करवानी चाहिए, भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करनी चाहिए। शंख में दूध डाल के इससे भगवान विष्णु का अभिषेक करें, पुरुष सूक्त या विष्णु सहस्त्र नाम का जप करें। अगर इतना संभव नहीं है तो आप भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप अवश्य करें, कम से कम 108 बार। पूर्णिमा के दिन दोस्तों तुलसी में भी जल अवश्य अर्पित करें। माँ तुलसी की विधिवत पूजा करें, एक दीपक वहाँ पे प्रज्वलित करें, माँ तुलसी को प्रसाद अर्पित करें, माँ तुलसी की परिक्रमा करें और परिक्रमा करते वक्त भगवान विष्णु के मंत्र का जप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करें, माँ को प्रणाम करें और उसमें जल अर्पित करें। जल अर्पित करते वक्त माँ तुलसी से प्रार्थना करें और एक मंत्र का जप करें। ये मंत्र मैंने पहले भी आपको बताया है। यह मंत्र है महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धिनी आधि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वम नमोस्तुते। इस प्रकार से मंत्रों का जप करें। इस प्रकार से दोस्तों आप पूर्णिमा तिथि के दिन छोटे छोटे आसान से उपायों को अपना करके अपने जीवन में चली आ रही परेशानियों का अंत कर सकते हैं, माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं और मनोवांछित फल की प्राप्ति कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for now, bye bye.